अभी सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल पीशुर टीवी को और देखिए वीडियोस सबसे पहले जिंदगी कैसे जीना चाहिए आपका प्रशन है जिंदगी शांत चित्ते से बिना शिकायत की जीना हमें आज लोगों को बड़ी सिकायत रहती है बेटे को मा से बेटे को बाप से पड़ोसी से रिस्तेदारों से पूरी जिंदगी आदमे की सिकायत में जाती है है ना पूरी जिंदगी पती को पतनी से सिकायत है मेरी पतनी है सी मेरी पतनी है पत्नी को पत्नी मेरा पत्नी ऐसा अच्छा दूसरे की पत्नी अच्छी लगती है और दूसरे का पत्नी अच्छा लगता है दूसरे की सास अच्छी लगती है और दूसरे की जिठानी अच्छी लगती है पर खुद की जिठानी खुद की सास तो दुस्मन लगती है क्यों क्यों कि जिंदगी शिकायत भरी है आपको अपनी साथ से सिकायते हैं आपको अपनी वहू से सिकायते हैं आपको अपनी जिठानी से सिकायते हैं जिनके जीवन में शिकायते हैं वो अपनी जिंदगी जी नहीं रहे हैं बोज़ा ढो रहे हैं इसलिए उन्हीं का जीवन सुखी है जो शिकायत फ्री है कोई शिकायत नहीं हमें साथ से कोई शिकायत नहीं हमें वहू से कोई शिकायत नहीं हमें पती से कोई शिकायत नहीं हमें अपने पुत्र से कोई शिकायत नहीं हमारे पडोसियों से भी हमें कोई शिकायत नहीं हमारा गर बड़ा है हमें कोई शिकायत नहीं आज हमने नमक रोटी खाई हमें कोई शिकायत नहीं अब कोई नमक रोटी खाई तो शिकायत करता साहब हमारे पास तो खाने को नहीं है कोई का घर छोटा है तो शिकायत करता साहब हमारे पास तो घर छोटा है साहब हमारे पास तो साइ तो जिसके जीवन में शिकायत नहीं है, वो आदमी सबसे सुखी है, और जिसके जीवन में शिकायत है, वो सबसे दुखी है, शिकायत भरा जीवन, मत जिया करो, बोजा बन जाएगा, गुट-गुट के जीने से ठीक नहीं होगा, जिन्दिगी बदल जाएगी, शिकायत चली जयां गी तो